हेलो एवरीवन, तो कैसे हैं आप सब लोग? I hope कि आप सब बहुत ज़्यादा अच्छे होंगे। तो मैं हाजिर हूँ एक नई video के साथ। तो मैं आज आपके साथ एक ऐसी video शेयर कर रही हूँ, कुछ ऐसे टिप्स मैं आपके साथ शेयर करूंगी जिससे कि अगर आपके घर में चूहे हो गए हैं और आप बहुत ज़्यादा परेशान हैं तो ये सारे चूहे आपके घर से दूर भाग जाएंगे और दोबारा लौटकर कभी भी नहीं आएंगे। तो जब ये चूहे हमारे घर में हो जाते हैं ना, तो हमारे किचन में रखे हुए सारे सामान को काट डालते हैं, बहुत ज़्यादा ये नुकसान करते हैं, साथ ही साथ हमारे वार्डरोब में घुस जाते हैं और हमारे कपड़े भी ये काट डालते हैं और साथ ही बहुत सारी बीमारियों को भी जन्म देते हैं। तो मैं ऐसी आपके साथ टिप्स शेयर करूंगी जिससे चूहे जो है ना वो घर में नहीं मरेंगे, बल्कि घर से बहुत दूर भाग जाएंगे और दोबारा कभी लौटकर वापस नहीं आएंगे। क्योंकि कुछ लोग ऐसे होते हैं जो जानवरों को नहीं मारना चाहते हैं। तो इस video में मैंने कुछ ऐसे ही टिप्स शेयर करे हैं जिससे कि जो चूहे हैं ना वो बिल्कुल दूर भाग जाएंगे और आपको उनको मारने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो अगर आपको video ज़रा सी भी अच्छी लगती है तो इसे लाइक करें और सभी के साथ इसको शेयर ज़रूर करें। तो टिप नंबर वन है मेरी, सबसे पहले हमें लेना है एक बाउल। आप किसी भी तरह का बाउल ले सकते हैं, क्योंकि मैं जो भी रेमेडी बना रही हूँ ना, इससे कोई किसी भी तरह का किसी बर्तन को किसी भी चीज़ को कोई हार्म नहीं होगा, ठीक है। तो सबसे पहले मैंने लिया है तीन चम्मच besan, उसके बाद मैंने मिलाई है आधा चम्मच इसके अंदर लाल मिर्च का पाउडर, और उसके बाद अब मैंने लिया है थोड़ा सा तंबाकू। आपको तंबाकू थोड़ा सा लेना है, अगर आपको तंबाकू कहीं नहीं मिल रहा है तो आप बीड़ी ले सकते हैं, बीड़ी का तंबाकू निकाल कर भी इसके अंदर डाल सकते हैं, ठीक है। तो इसके अंदर आपको ये सब चीज़ों को अच्छे से मिलाना है। उसके बाद पानी से आपको इसको ना गूंदना है, जैसे हम आटा गूंदते हैं इस तरह से आपको इसको थोड़ा टाइट टाइट गूंदना है, आपको इसे बहुत ज़्यादा पतला नहीं करना है। तो ये जो besan है ना, besan की जो स्मेल है और फिर इसके, इससे अट्रैक्ट होकर ना चूहे आएंगे। और इसके अंदर हमने डाली है लाल मिर्च और तंबाकू। जब लाल मिर्च वो खाएंगे ना तो उनको मिर्च लगेगी और तंबाकू से उनको खाकर आएगा चक्कर। तो चूहे ना चकराहट की वजह से इधर उधर भागेंगे। और जब, जब भी आप इसको डालें ना तो आप अपने घर के दरवाजे खोल दीजिए या फिर आप इसको मेन गेट पर ही डाल दीजिए, जहां से आपको लगता है चूहे घर के अंदर आते हैं, आप उस जगह पर इसको डाल दीजिएगा। अगर आप इसको दरवाजे पर रखते हैं तो बाहर से बाहर खाकर ही चूहे बाहर के बाहर ही भाग जाएंगे। तो देखिए ये हमारा मेन गेट है और मैं यहाँ पर मेन गेट पर इसको रख, रख रही हूँ। तो इससे ये होगा कि यहीं से ज़्यादातर जो है चूहों का वो आना जाना होता है, इसी गेट से वो अंदर आते हैं। तो मैंने यहाँ पर रख दिया है। इससे क्या होगा कि जब भी चूहा आएगा इसकी स्मेल से और वो इसको खाएगा तो खाकर उसको मिर्च भी लगेगी और चक्कर भी आएगा, और चक्कर खाकर वो बाहर के बाहर ही भाग जाएगा, वो अंदर ही नहीं आ पाएगा। तो आप इसको दरवाजे में रख सकते हैं। और मेरा जो ये दरवाज़ा है ना, ये दरवाजे के नीचे यहाँ थोड़ा सा गैप है, तो आप इस तरह के अगर आपके दरवाजे में गैप है तो आप वहाँ पर रख दीजिए, तो चूहे बिल्कुल भी घर के अंदर नहीं आएंगे। एक बार इसको खा लेंगे ना तो ज़िंदगी भर वो नहीं आएंगे। और अगर आपको लगता है कि आपके किचन में भी कहीं चूहे आ रहे हैं आ, तो आप इसको किचन में भी रख सकते हैं। तो देखिए यहाँ पर मैंने इसको अपने माइक्रोवेव के पास रख दिया है, या फिर आप इसको कहीं भी किचन में या फिर सोफे के नीचे कहीं भी जहाँ भी आपको लगता है कि यहाँ से चूहे आ रहे हैं और यहाँ पर इसको खा सकते हैं तो आप वहाँ पर इसको रख दीजिए। मैंने यहाँ पर देखिए अलमीरा के नीचे भी इसको डालकर दिखाया आपको, आप यहाँ भी रख सकते हैं। इसे खाकर जब भी चूहे इसको खाएंगे ना तो उनको चकराहट होगी। तो जब भी अगर आप ये डालते हैं ना तो आप गेट को ज़रूर खोल दीजिएगा, तो आपको बहुत अच्छे रिजल्ट देखने को मिलेंगे। नेक्स्ट टिप है मेरी इस प्याज को लेकर। तो चूहे जो होते हैं ना, उनको जो ये प्याज होता है ना, इसकी स्मेल बहुत ज़्यादा उनको गंदी लगती है, उनको बिल्कुल भी प्याज की स्मेल बर्दाश्त नहीं होती। तो आपको क्या करना है, आपको प्याज लेनी है, उसके जो छिलके हैं ना वो आपको उतार देने हैं और आपको प्याज को कट कर लेना है। आप इसको छोटे-छोटे पार्ट में भी कट कर सकते हैं और कट करने के बाद जहाँ से भी आपको लगता है कि चूहे आते हैं या फिर आपके मेन गेट से आ रहे हैं या फिर कहीं पर भी किसी जगह पर चूहे ज़्यादा आ रहे हैं तो आप वहाँ पर इस प्याज को रख दीजिए। बस आपको इतना ही करना है और आप देखेंगे कि आपके घर में जो चूहे आ रहे थे वो चूहे आना बिल्कुल बंद हो जाएंगे, क्योंकि उनको जो प्याज की स्मेल है ना वो बिल्कुल भी पसंद नहीं है। तो आप इस टिप का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। तो हम बढ़ते हैं अपनी अगली टिप की तरफ। इसमें आपको क्या करना है, आपको लेना है एक स्टील का बर्तन, आपको एक बॉल टाइप में लेना है और उसके अंदर आपको लेना है पानी। पानी कम से कम एक गिलास आपको लेना है। इसके अंदर आपको डालने हैं कटे हुए प्याज और उसके बाद आपको इसके अंदर डालनी है 10 से 15 काली मिर्च, ठीक है। उसके बाद हमें लेना है ये तेज़ पत्ता और ये तेज़ पत्ता भी हमें इस पानी के अंदर डाल देना है। उसके बाद थोड़ा सा हमें लेना है पुदीना। तो मेरे पास जो है ना आ, ये सूखा हुआ पुदीना है, इसकी भी स्मेल बहुत ज़्यादा अच्छी है, तो ये भी हमें इस पानी में डाल देना है। अब ये सब सामान इस पानी में डालने के बाद हमें क्या करना है, इस पानी को हमें रखना है गैस पर और गैस पे रखने के बाद हमें इस पानी को थोड़ी देर के लिए पकाना है। 4 से 5 मिनट पकाने के बाद जब ये अच्छे से पक जाए तो हमें इसे गैस से उतारना है और हमें इसको ठंडा कर लेना है। तो देखिए जो भी इंग्रेडिएंट्स इसके अंदर डाले हैं ना, उन सभी की जो स्मेल है वो चूहे को बिल्कुल भी पसंद नहीं है। तो इसलिए हमने ये सारे जो जितने भी सामग्री है ना इसके अंदर डाली है वो इसी वजह से इसके अंदर डाली है। तो ये देखिए यहाँ पर जो हमारा पानी है ना ये ठंडा हो चुका है। अब इस पानी को ना हमें अच्छे से छान लेना है। तो मैं यहाँ पर आपको छान कर दिखा रही हूँ, जो भी मैंने ये बनाया है इसको आपको छलनी से छानना है। तो मेरी जो ये छलनी है ना ये ऑयल छानने वाली छलनी है, चाय छानने वाली नहीं है। तो आपको जैसा भी अच्छा लगे आप वैसा कर सकते हैं। तो मैंने इस पानी को अच्छे से छान लिया है। छानने के बाद आपको क्या करना है, आपको लेनी है एक स्प्रे बॉटल और इस स्प्रे बॉटल में ना आपने जो भी ये तैयार करा है बनाया है आपको इस स्प्रे बॉटल के अंदर इसको डाल देना है। तो डालते टाइम आपको ये ध्यान रखना है कि जो भी आपने ये बनाया है, अगर ये दवा जब आप इस स्प्रे बॉटल के अंदर डाल रहे हैं तो ये आपकी जो दवा है ना ये इधर उधर ना गिरे, अच्छे से स्प्रे बॉटल के अंदर चली जाए। तो मैंने जब ये बनाया था ना तो पानी मैंने इस स्प्रे बॉटल से नाप कर ही रखा था कि मुझे इसके अंदर इतना पानी चाहिए, तो आप भी पानी को नाप कर रख सकते हैं। तो देखिए यहाँ पर जो है ना आ, ये दवा बनकर तैयार हो गई है और ये एक ऐसी दवा है ना, ये घर में आपको किसी भी तरह का कोई नुकसान नहीं देगी। आ, घर में छोटे छोटे बच्चे भी होते हैं, अगर वो उसको हाथ लगा देते हैं या कुछ भी कर देते हैं तो इससे किसी तरह का कोई भी नुकसान नहीं होगा, क्योंकि ये सारी जितनी भी सामग्री है ना वो हमारे किचन में यूज़ होने वाली है। सबसे अच्छा बेनिफिट इसका यही है कि इसमें आपको किसी भी तरह का कोई हार्म नहीं। अगर आपके घर में छोटे बच्चे हैं कुछ भी है तो आपको किसी भी तरह से डरने की ज़रूरत नहीं है, ये किसी तरह का कोई नुकसान नहीं देगा, बल्कि चूहों के साथ साथ ये आपके घर से मक्खी, चींटियां वगैरह, कॉकरोच, इन सबको भी ये दूर कर देगा, क्योंकि इसके अंदर जो इंग्रेडिएंट्स हमने डाले हैं ना वो सारे इन सब पर work krte Hain. तो देखिए मैंने यहाँ पर ये दवा तैयार कर ली है और अब आपको जहाँ से भी आपके घर में चूहे आते हैं या जहाँ पर आपको लगता है कि चूहे रहते हैं वहाँ पर आपको इसका स्प्रे करना है। तो मैंने अपनी किचन में भी इसका स्प्रे कर दिया है। यहाँ पर आ, मैंने जहाँ पर हम अपना फ्रिज रखते हैं यहाँ पर भी मैंने फ्रिज के पीछे भी स्प्रे कर दिया है, सोफे के नीचे भी मैंने स्प्रे कर दिया है और हमारे घर में जो अलमीरा है अलमीरा के नीचे भी स्प्रे कर दिया है। आप इसका जहाँ आपका दिल करे ना आप वहाँ पर इसका स्प्रे कर सकते हैं आराम से। इससे आपके घर की चींटियाँ भी भाग जाएंगी, आपके घर की मक्खियाँ भी भाग जाएंगी और आपके घर से चूहे भी भाग जाएंगे। तो है ना ये बहुत ज़्यादा यूज़फुल टिप। तो इससे आपके घर की सारी जो परेशानियां हैं ना वो दूर हो जाएंगी और साथ ही साथ इससे किसी भी तरह का कोई नुकसान नहीं होगा, ना ही ऐसा होगा कि इससे चूहे घर के अंदर मर जाएंगे और फिर वो घर में बदबू फूटेगी, ऐसा भी कुछ नहीं होगा। इसकी स्मेल से सिर्फ चूहे दूर भाग जाएंगे। तो आप इनको गमला वगैरह के पास भी स्प्रे कर सकते हैं। तो बढ़ते हैं नेक्स्ट टिप की तरफ। इसमें आपको क्या करना है कि आपको लेनी है ये काफूर की गोलियां। तो ये काफूर की गोलियां जो होती है ना, इसकी स्मेल से भी चूहे बहुत ज़्यादा दूर भाग जाते हैं और घर के अंदर वो बिल्कुल भी नहीं आते हैं। तो जहाँ पर भी आपका मेन गेट है, जहाँ से आपको लगता है कि एंट्रेंस है, यहाँ से चूहे अंदर आते हैं, अब वहाँ पर ये गोलियाँ रख दीजिए कि एक गोली आप अपने सोफे के बेड के नीचे रख दीजिए, अलमीरा के नीचे रख दीजिए, तो चूहे जो है वो बिल्कुल भी नहीं आएंगे। तो आप इस तरह से ये सारे टिप फॉलो करेंगे तो आपके घर से चूहे बिल्कुल दूर भाग जाएंगे। तो आपको ये video कैसी लगी आप मुझे ज़रूर बताइएगा। video को वॉच, शेयर, लाइक, कमेंट करना बिल्कुल भी ना भूलिएगा। चैनल को सब्सक्राइब करिएगा और इस video को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करके मुझे सपोर्ट करिएगा। मिलेंगे नेक्स्ट video में, तब तक के लिए बाय।